हेलो गाइस, सभी को नमस्कार। क्या हाल चाल है सभी के? एकदम मस्त, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे ऐसी उम्मीद कर सकता हूं। आप सभी का स्वागत है इस प्यारे से प्लेटफॉर्म testbook सुपर कोचिंग पे। मैं हूं विनय अवस्थी और 10 Ki Dahad में आप सभी का अभिनंदन करता हूं। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया, एकदम लल्लन टॉप। तो आज हम लोग क्रिया पार्ट थ्री पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग प्रेरणार्थक क्रिया देखेंगे, नामधातु क्रिया देखेंगे, आपकी और भी कई सारी क्रियाएं हैं, तात्कालिक क्रिया है उसको भी देखेंगे, पूर्वकालिक क्रिया है उसको भी देखेंगे। तो बहुत सारी क्रियाएं आज पढ़ने वाले हैं और कोशिश रहेगी कि यार क्रिया वाला यह मामला आज खत्म किया जाए, उसके बाद कोई नया टॉपिक लेकर के आते हैं आपके लिए जबरदस्त। ठीक है जा, चलिए जी आ जाइए। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, सबसे पहली जो हमारी है वो प्रेरणार्थक क्रिया होगी। प्रेरणार्थक क्रिया में क्या क्या होता है, क्या क्या सारी चीजें हैं, कैसे पहचानेंगे, ये सारी चीजों पर हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं। तो आप देख रहे होंगे प्रेरणार्थक क्रिया का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ये जानिए। प्रेरणार्थक क्रिया का मतलब होता है कर्ता स्वयं ना करके दूसरों को क्रिया कराने के लिए प्रेरित करता है, पहली बात। अब आप मेरी लैंग्वेज में समझिएगा, जब कोई भी कर्ता कोई काम करता अपने आप ना करके किसी और से कराता है तो उसे क्या कहा जाता है? बोलो सर, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहा जाता है। लेकिन यहां भी अपवाद होते हैं और यहां भी एक अपवाद है जिसको मैं आपसे डिस्कस करूंगा, सारी चीजों को हम लोग समझेंगे। ये एक्चुअल परिभाषा तो इसकी यही होती है, लेकिन इस परिभाषा में भी अपवाद है, अभी समझिएगा। अब देखो जी एग्जाम्पल देखिएगा, जैसे कह रहा है अमित सचिन से पत्र लिखवाता है। अब देखो ये जो अमित है ना, ये करता है, ये अपने आप काम ना करके किससे करवा रहा है? बोलो सर लिखवाता है। किससे लिखवा रहा है? बोलो सर सचिन से लिखवाता है। तो ये जो लिखवाना क्रिया हो गई ये कौन सी है? बोलो सर ये आपकी प्रेरणार्थक क्रिया है। कौन सी क्रिया है साहब? तो बोलो सर प्रेरणार्थक क्रिया है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, कह रहा रेखा दिव्या से क्या कर रही है? पत्र पढ़वाती है। तो जो जो, जो रेखा है ये क्या है? ये करता है, और कर्ता अपने आप काम ना करके किससे करवा रहा है? बोलो सर किससे पत्र पढ़वाती है रेखा? तो बोलो सर दिव्या से पत्र पढ़वाती है। ये जो क्रिया है आपकी ये कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक क्रिया। तो आपको एक बात पता चल गई कि ये जो कर्ता है ना, कर्ता अपने आप क्रिया ना करके जब किसी और से क्रिया करवाता है, ये अपनी लैंग्वेज है, जब और से क्रिया करवाता है तो प्रेरणार्थक क्रिया, या किसी को क्रिया करने के लिए प्रेरित करता है वहां भी आपकी क्या होती है? प्रेरणार्थक क्रिया होती है, ध्यान रखिएगा। ठीक है साहब। अब देखिए प्रेरणार्थक क्रिया होती है दो प्रकार की, कौन कौन सी होती है? बोलो सर एक होती है प्रथम प्रेरणार्थक और एक होती है आपकी द्वितीय प्रेरणार्थक। तो प्रथम और द्वितीय प्रेरणार्थक दो क्रियाएं हैं। सबसे पहले हम प्रथम प्रेरणार्थक जानेंगे, उसके बाद हम लोग द्वितीय प्रेरणार्थक जानेंगे। थोड़ा सा और इसको समझिएगा। देखिए मैं थोड़ा सा इधर समझाना चाहता हूं आपको, समझिएगा। देखो एक होती है आपकी मूल क्रिया, क्या बोलेंगे? एक होती है आपकी मूल क्रिया, एक होती है आपकी प्रथम प्रेरणार्थक। मूल क्रिया इसको हटा दीजिए, आप इसको याद रखिए, प्रथम प्रेरणार्थक, प्रथम प्रेरणार्थक, ठीक है। और उसके बाद एक होती है कौन सी? बोलो सर एक होती है आपकी द्वितीय प्रेरणार्थक। ये प्रेरणार्थक क्रिया के भेद होते हैं। प्रथम प्रेरणार्थक में क्या होता है? कर्ता अपने आप शामिल होता है, कर्ता अपने आप शामिल होता है कार्य कराने के लिए। और द्वितीय प्रेरणार्थक में जब कर्ता दूसरे से काम करवाता है। एग्जाम्पल समझिएगा, बड़ा प्यारा सा एग्जाम्पल दूंगा आपको, एक ही बात में समझ में आ जाएगा। जीडी में क्वेश्चन पूछा भी गया है, कांस्टेबल वगैरह में भी पूछा जाता है, ठीक है। अब ध्यान से समझेंगे सभी लोग।
क्या कह रहा मूल क्रिया। मूल क्रिया जैसे आपने कह दिया जागना, भाई आप अपने आप जाग रहे हो, जागना क्या है, ये मूल क्रिया है, ठीक है। अब इसकी प्रथम प्रेरणार्थक अगर आपको बनाना है, ये सीक्वेंस भी याद रखिएगा, प्रथम प्रेरणार्थक बनाना है तो क्या कहोगे, जगाना। अगर आप किसी को खुद जगा रहे हो, मतलब जब कर्ता खुद जगा रहा है, खुद काम कर रहा है, तो वो क्या हो गई, बोलो सर ये आपकी प्रथम प्रेरणार्थक हो गई। लेकिन द्वितीय प्रेरणार्थक में ऐसा नहीं होता है। द्वितीय प्रेरणार्थक में कर्ता जो है अपने द्वारा काम ना करके किसी और से ही करवाता है। अर्थात जैसे आपने कहा यहाँ पे जगवाना, आपने क्या कहा, जगवाना, तो ये जगवाना क्या हो गई, बोलो सर ये द्वितीय प्रेरणार्थक हो गई, ठीक है साहब। ये जो जगवाना क्रिया है ये कौन सी, बोलो सर ये द्वितीय प्रेरणार्थक है। ओके, एक मिनट रुकिएगा, ये साउंड थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, मैं साउंड को जरा सा बंद कर देता हूं, अब ये डिस्टर्ब नहीं करेगा, ठीक है। चलो आ जाओ। तो मैंने क्या बोला, अब देखो एक चीज और समझिएगा, जैसे आपने कहा उठना, उठना क्रिया क्या है, बोलो सर उठना क्रिया जो है ये मूल क्रिया है। आपने कहा उठाना, तो उठाना क्या हो गई, बोलो सर मूल, ये आपकी प्रथम प्रेरणार्थक हो गई। और आपने कह दिया उठवाना, तो ये उठवाना क्या है, बोलो सर ये जो उठवाना है ये आपकी द्वितीय प्रेरणार्थक हो गई। मुझे लगता है प्रेरणार्थक समझ गए होंगे। अब देखो थोड़ा सा और इसको मतलब जानते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। प्रथम प्रेरणार्थक में क्या होता है साहब, जिन क्रियाओं में कर्ता स्वयं शामिल होकर, देखो इसको पकड़िएगा, कर्ता स्वयं शामिल होकर का, इसको पकड़िएगा यहां से यहां तक, कर्ता स्वयं शामिल होकर कार्य करने की प्रेरणा देता है, उन्हें प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहा जाता है, याद रखिएगा। जैसे यहां देखो, दादी जी मोना को पढ़ाती हैं, ये दादी जी हैं, ये किसको पढ़ा रही हैं, मोना को पढ़ा रही है। मतलब दादी जी खुद जब काम करवाएं, मोना को पढ़ाएं, मतलब दादी जी खुद काम कराती हैं, तो दादी जी क्या कर रही हैं, मोना को पढ़ाती हैं। तो ये जो पढ़ाती शब्द है ये क्या हो गया, बोलो सर ये आपकी प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। कौन सी क्रिया है साहब, तो बोलो सर ये प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया है, ठीक है। जैसे जोकर दर्शक को हंसाता है, यहां पे थोड़ा सा एडिट कर लीजिएगा, हंसाता है। अब ये जो जोकर खुद हंसा रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, अब देखो दर्शक खुद हंसे तो वो मूल क्रिया है, लेकिन जब किसी को हंसाता है, अब देखिए एक चीज समझिएगा, जो हंसना होती है ये अकर्मक क्रिया होती है। हंसना कैसी क्रिया है, तो आपने पढ़ा था कल परसों, हंसना जो है वो अकर्मक क्रिया है। लेकिन जब आप इसको प्रेरणार्थक बना देते हो तो आपने कह दिया हंसाना, हंसाना अगर आपने कह दिया तो ये प्रेरणार्थक क्रिया बन गई। अब ये कैसी हो जाएगी, अब ये सकर्मक क्रिया हो जाएगी, इसको भी याद रखेगा। तो उस दिन मैंने इसलिए नहीं बताया था, मैंने कहा था जब प्रेरणार्थक क्रिया आएगी तब वहीं पे बता दूंगा। तो जो प्रेरणार्थक क्रियाएं जितनी भी होती हैं वो सब सकर्मक होती हैं, ये भी याद रखिएगा। मैंने क्या बोला, जितनी भी प्रेरणार्थक प्रेरणार्थक क्रियाएं हैं वो सब सकर्मक होती है, ध्यान रखिएगा। कह रहा जोकर दर्शक को हंसाता है, अब यहां जोकर खुद हंसा रहा है, ये कौन सी हो गई साहब, तो ये प्रथम प्रेरणार्थक हो गई। देखो दर्शक हंस रहे हैं, जोकर हंसा रहा है, ठीक है, तो खुद हंसा रहा है, यहां दादी खुद पढ़ा रही है, तो ये क्या हो गया, ये प्रथम प्रेरणार्थक हो गया, ठीक है साहब। उसके बाद द्वितीय प्रेरणार्थक क्या होती है, द्वितीय प्रेरणार्थक, द्वितीय प्रेरणार्थक में क्या होता है, अपने आप काम ना करके किसी और से कराता है। जैसे आपने देखा अध्यापक बच्चे से कहानी सुनवाते हैं, अब ये अध्यापक यहां पे क्या है, तो अध्यापक यहां पे करता है, और कर्ता अपने आप नहीं कर रहा है काम, किससे करवा रहा है, बच्चे से करवा रहा है और सुनवाता है। तो ये क्या हो गई? बोले सर ये आपकी द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया हो गई। मुझे लगता है ये आपको समझ में आ गया होगा। दुकानदार नौकर से झाड़ू लगवाता है। अब देखो ये दुकानदार है, इसको डांट भी रहा है और नौकर से झाड़ू भी लगवा रहा है। तो दुकानदार ये क्या है? बोले सर दुकानदार जो है ये करता है <clears throat> और कर्ता अप, कर्ता अपने आप झाड़ू ना लगा के किसी और से लगवा रहा है, किसी और को लगाने की प्रेरणा दे रहा है, अर्थात ये कौन सी क्रिया हो जाएगी? तो बोले सर ये आपकी द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाएगी। मुझे लगता है प्रेरणार्थक क्रिया आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। एक बार यस वाला इमोजी भेजेंगे, ऐसे थंब भेजेंगे और बताएंगे क्या ये सारी चीजें आपको समझ में आई या नहीं आई, बताइएगा। अब बढ़ते हैं आगे, ध्यान से समझिएगा सारी चीजों को। एक क्रिया होती है नामधातु क्रिया, अच्छे से समझिएगा। नामधातु क्रिया वे क्रियापद जो किसी संज्ञा या सर्वनाम या विशेषण में क्या लगते हैं, विशेषण आदि से बनते हैं, अर्थात विशेषण में प्रत्यय लगा करके बनते हैं। एग्जाम्पल मैं यहां पे दे देता हूं। एक मैंने क्या बोला, मैंने कहा संज्ञा, उसके बाद कौन सा बोले सर सर्वनाम, उसके बाद कौन सा बोले सर, उसके बाद आपका विशेषण। ये तीन शब्द होते हैं आपके। तीन शब्द में जब कोई प्रत्यय लगा करके क्रिया बनाई जाती है तो उसे क्या कहा जाता है? बोले सर उसे आपका क्या कहा जाता है? नाम धातु। जैसे आपने कह दिया रंग, तो रंग क्या है भैया? रंग जातिवाचक संज्ञा है, इसमें आना प्रत्यय लगाया नहीं, इसमें ना प्रत्यय लगाया, ना प्रत्यय, तो ये क्या बन गई? बोले सर ये रंगना बन गई। तो ये जैसे ही रंगना क्रिया बनी, ये क्या हो गई? ये क्रिया हो गई। अब चूंकि ये संज्ञा से बनी और संज्ञा को क्या कहा जाता है, तो संज्ञा का मतलब ही नाम होता है, संज्ञा का मतलब नाम होता है, इसका मतलब ये क्या हो गया? बोले सर नाम धातु। संज्ञा के स्थान पे कौन प्रयोग होता है? सर्वनाम, इसका मतलब ये भी नाम है। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता कौन बताता है? विशेषण, इसका मतलब इसका भी नाम से रिलेट, रिलेशन है या नहीं है? तो बोलोगे बिल्कुल है। मतलब ये इन तीनों से जो संज्ञा बनेगी वो नाम धातु कहलाएगी। धातु का मतलब क्रिया हो गई, नाम का मतलब आप समझ गए। अब देखो सर्वनाम जैसे आपने कह दिया अपना क्या है? बोले सर अपना सर्वनाम है, और यहां पे आपने आना प्रत्यय लगा दिया, ये क्या बन जाएगी? बोले सर ये बन जाएगी अपनाना, अपनाना। तो ये अपनाना क्या होगी? बोले सर ये आपकी नाम धातु क्रिया होगी। अब उसके बाद कह रहा है भैया विशेषण से, जैसे आपने कह दिया विशेषण क्या है, तो बोले सर विशेषण गर्म है। अब इसमें आपने आना प्रत्यय लगाया, क्रिया कौन सी बनेगी? बोले सर क्रिया बन जाएगी गरमाना। क्या बनेगी? बोले सर गरमाना क्रिया बन जाएगी, गरमाना। अब ये गरमाना कौन सी क्रिया हो गई? बोले सर ये विशेषण से बनी नामधातु क्रिया होगी। क्या समझ पाए सभी लोग या नहीं समझे? एक बार प्लीज बताइएगा। इसी तरह से रंगना, लजाना, अपनाना, गरमाना, चमकाना, गुदगुदाना, ये सब आपकी नामधातु क्रिया कहलाएगी। ठीक है, चलो उसके बाद आती है कृदंत क्रिया साहब। अब कृदंत क्रिया क्या होती है? तो क्रिया का मूल क्या होता है? मैंने बताया था क्रिया का मूल आपको याद होगा। क्रिया का जो मूल रूप है या क्रिया का मूल क्या होता है, तो क्रिया का मूल भैया धातु होता है। तो धातु में जब क्या लगता है, धातु में जब कोई प्रत्यय लगता है, मतलब बाद में एक शब्द लगता है, उसे उससे बनी क्रिया क्या हो जाती है, उससे बनी क्रिया आपकी कृदंत क्रिया कहलाती है। जैसे मैंने कहा यहां पे क्या लिखा है, मान लीजिए यहां पे लिखा है चल या पढ़ लिखा है, ये धातु है।
अब यहाँ पे आपने ना प्रत्यय जोड़ा तो ये क्या हो गई? बोले सर ये आपकी पढ़ना हो गई। तो ये पढ़ना कौन सी क्रिया हो गई? बोले सर ये क्रिया से बनी क्रिया है, इसलिए इसको कृदंत क्रिया कहेंगे। चल से चलना, चलता या चलकर, लिख से लिखना, लिखता या लिखकर, ये सारी चीजें हो गई। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला आता है आपका पूर्वकालिक क्रिया। अब पहले इसके बारे में जान लो, फिर ट्रिक तो इसकी मैं यहाँ पे दे ही दूंगा। ट्रिक बहुत शानदार सी है और ट्रिक मैं यहाँ पे लिख दूंगा, हो सकता है इधर भी आपकी ट्रिक लिखी हो, अगर नहीं लिखी तो मैं यहां लिख दूंगा। कह रहा जब किसी वाक्य में दो क्रियाएं प्रयुक्त हुई हों तथा उनमें से एक क्रिया दूसरी क्रिया से पहले संपन्न हुई हो तो पहले संपन्न होने वाली क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहा जाता है। मान लीजिए मैंने कोई क्रिया करी दो, तो जो मैंने पहले क्रिया की होगी उस क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहा जाएगा। अब इसकी ट्रिक ले लीजिएगा। कभी भी धातु आप लोग समझ गए, धातु क्या होता है? बोले सर क्रिया को ही धातु कहा जाता है। अर्थात किसी भी धातु या क्रिया के साथ में क्या लगा हो, या तो कर लगा हो या क्या लगा हो, करके लगा हो, दुनिया का कोई वाक्य हो, अगर ये वाली कंडीशन बन रही है तो वहां पे क्या होगा, हमेशा ठोक दीजिएगा पूर्वकालिक क्रिया होगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब देखो जैसे मोहन पढ़कर सो गया, पहले मोहन ने पढ़ाई की उसके बाद सो गया, तो सोने का काम बाद में कर रहा है, पहले क्या काम कर रहा था साहब, पहले पढ़ाई करने का काम कर रहा था। अर्थात यहां पे देखो कर भी आ गया, पढ़ और कर, तो ये जो पढ़कर है ना, ये कौन सी क्रिया है? बोले सर ये पूर्वकालिक क्रिया है, पूर्वकालिक। ठीक है, और सो गया ये आपकी बाद वाली क्रिया है। क्या बोलेंगे, ये आपकी बाद वाली क्रिया है। तो जो बाद वाली क्रिया है उसको छोड़ दो, जो पहले वाली क्रिया है उसको पकड़ लो। ये क्या हो गई? बोलो सर इसको पूर्वकालिक क्रिया कहा जाता है। बोलो क्लियर हुआ? आगे बढ़ेंगे। ट्रिक मैंने यहां पे अच्छा लिखी हुई है, वहां भी बता दी यहां भी। किसी मूल धातु के साथ या तो कर लगा हो या करके लगा हो, लगाने से पूर्वकालिक क्रिया बनती है। विभा ने घर पहुंचकर फोन किया, ये देखो विभा जी हैं, ये कौन है भाई? ये विभा जी हैं। और ये विभा जी क्या कर रही हैं? तो विभा जी घर पहुंची उसके बाद फोन कर रही हैं, अर्थात यहाँ पे ये विभा क्या है, कर्ता है। कर्ता के द्वारा ये क्रिया पहले हो रही है, तो इसको क्या बोलेंगे? कहेंगे सर इसको पूर्वकालिक क्रिया कहा जाएगा। मजा आ रहा होगा ऐसी उम्मीद कर सकता हूं। और बाद में फोन कर रही हैं, इसका मतलब ये बाद वाली क्रिया है, तो इससे कोई मतलब नहीं है, पहले वाली क्रिया को उठा लेंगे, यही आपकी पूर्वकालिक क्रिया होगी। ट्रिक याद रखिएगा जो मैंने दी है। बोलो क्लियर हुआ सभी को या नहीं हुआ? आगे कुछ और क्रियाएं हैं, इनको भी देख लीजिएगा, वैसे एग्जाम में नहीं पूछी जाएंगी, आपके ssc gd में नहीं पूछी जाएंगी। वे क्रियाएं जहां कर्म तथा क्रिया दोनों एक ही धातु से बनकर साथ प्रयुक्त होती है, कांस्टेबल में पूछी जाएगी। तो वे क्रियाएं जहां कर्म तथा क्रिया दोनों एक धातु से बनकर साथ प्रयुक्त होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? बोले सर उनको सजाती क्रिया कहा जाता है। मतलब नहीं समझे साहब, और अच्छे से समझाइए। मैंने कहा जहां कर्म और क्रिया एक समान लग रहे हो, जैसे लड़ाई लड़ी, चढ़ाई चढ़ी, पढ़ाई पढ़ी, ऐसे वाक्य जहां मिल जाए, जहां पे ऐसी क्रिया मिल जाए, वहां पे क्या होता है? बोले सर वहां पे आपकी सजाती क्रिया होती है। तो कर्म एक और क्रिया एक ही जात के, लड़ाई लड़ी, भारत ने लड़ाई लड़ी, देखो भारत अंग्रेजों से लड़ाई लड़ रहा है भारती। उसके बाद क्या कह रहे हैं, देखो बच्चों ने क्या करी, पढ़ाई पढ़ी, लड़ाई लड़ी, पढ़ाई पढ़ी, ठीक है, तो ये सब कौन से हो गए? बोलो सर ये सब आपकी सजाती क्रिया हो गए। आगे बढ़ेंगे, सहायक क्रिया आती। सहायक क्रिया बहुत आसान है, है, था, रहा है, रही है, ये सब सहायक क्रिया होती हैं, आसानी से समझ सकते हो। अरविंद पढ़ता है, भानु ने अपनी पुस्तक मेज पर रख रख दी है। ये जो है और ये जो है है ना यहाँ पे, या था थी थे जो आते हैं ना आपके, था थी थे, ऐसे ये जो शब्द आते हैं, हूं, ये सब जो शब्द आते हैं ये आपके कौन से होते हैं? यही आपके सहायक क्रिया कहलाते हैं, जो सहायता करते हैं। ठीक है ना साहब। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक आती है असमापिका क्रिया, ये लास्ट है, इसको समझ लीजिएगा। उसके बाद तात्कालिक क्रिया, उसके बाद अनुकरणात्मक, उसके बाद आपकी ये खत्म हो जाएगा। मतलब थोड़ा सा लेक्चर लंबा हो सकता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार, अच्छे से पढ़ लेंगे, क्या ही दिक्कत। देखो असामापिका क्रिया वैसे तो आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल वो नहीं है, लेकिन आपको जानना जरूरी है। जीडी में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हाँ कांस्टेबल में छप सकता है। अब देखो वे क्रियाएं वे क्रियाएं वाक्य के अंत में ना आकर संज्ञा या सर्वनाम के साथ पहले प्रयोग की जाए, वे असामापिका क्रिया कहलाती हैं। ट्रिक है किसके साथ? संज्ञा और सर्वनाम के साथ पहले। जैसे घोड़ा, उसके तुरंत बाद आ गया दौड़ते हुए, उसके बाद देखो यहां पे बच्चा, उसके पहले आ गया सोता हुआ बच्चा, तो सोता हुआ बच्चा अच्छा लगता है, घोड़ा दौड़ते हुए, यह समापिका क्रिया है दौड़ते हुए। सोता हुआ बच्चा, यह समापिका क्रिया। कलकल करता जल बह रहा था, तो कलकल करता जल और बह रहा है, यह समापिका क्रिया है, ये हो गई। आगे देखेंगे तात्कालिक क्रिया, इसकी एक ट्रिक है। जैसे पूर्वकालिक क्रिया की ट्रिक है ना, इसकी भी ट्रिक है, पहले ट्रिक ही जान लो यार। कभी भी क्रिया के ठीक बाद क्या लगा हो, कभी भी क्रिया के ठीक बाद ही लगा हो, वो कौन सी होती? तत्कालिक क्रिया। राम खाते ही सो गया, दौड़ते ही गिर गया, ठीक है ना, और कुत्ता भौंकते ही मर गया, घोड़ा हिनहिनाते ही दौड़ गया, ऐसे वाक्य आपको क्या मिलेंगे? ऐसे समापी आपकी तत्कालिक क्रिया मिलते हैं। जैसे समझो, जो क्रियाएं मुख्य क्रिया के तुरंत पहले संपन्न हुई हो वे तात्कालिक क्रिया कहलाती हैं। इसके साथ सदैव क्या लगता है? ही प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है हमेशा। बच्चा नहाते ही सो गया, ये क्रिया है। मैंने आते ही पढ़ ली, पढ़ लिया, पढ़ दिया। कुत्ता गिरते ही मर गया, देख रहे हो सबके साथ में ही लगा है, बस यही है, यही ट्रिक है आपकी। अनुकरणात्मक का मतलब क्या होता है साहब? अनुकरण समझिएगा, अनुकरण का मतलब होता है सुनना। अनुकरण का मतलब क्या होता है भाई? सुनना होता है। तो अनुकरण का मतलब होता है सुनना, ऐसी क्रिया जो सुन करके बनाई गई हो। जैसे मक्खियां भिनभिनाती हैं, घोड़ा हिनहिनाता है, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं? फुसफुसा रही हैं। ये आपस में क्या कर रही हैं? ये आपस में फुसफुसा रही हैं। समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे हो? तो हिन हिनाना, भिन भिनाना, टिमटिमाना, बुदबुदाना, फसफसाना, ठनठनाना, ऐसी जितनी भी क्रियाएं हैं वो सब अनुकरणात्मक क्रिया होती हैं, ध्यान रखिएगा। उसके बाद क्रिया चार प्रकार के शब्दों से बनती है, ये भी आपको याद रखना है। और वो शब्द कौन से है? तो धातु अर्थात क्रिया के साथ, संज्ञा के साथ, विशेषण के साथ, सर्वनाम के साथ, इन तीनों का भी बता चुका हूं और इसका भी बता चुका हूं। यही आपकी कृदंत क्रिया होती है, ये आपकी नाम धातु क्रिया होती है। ये जो तीनों क्रिया बन रही है इनको क्या कहा जाता है? बोले सर इन्हीं को नाम धातु कहा जाता है जो आपने पीछे पढ़ा है। और इस क्रिया को क्या कहा जाता है? बोले सर इसी को कृदंत क्रिया कहा जाता है, ये भी आपको बता दिया है मैंने। तो आज का वीडियो कैसा लगा सभी लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। टेलीग्राम चैनल आप लोग जानते हो, ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए testbook सुपर कोचिंग के साथ जुड़िएगा, सेशन को शेयर जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, कमेंट ठोक ठोक के भरिएगा और अपना प्यार विनय भैया को जरूर दीजिएगा, क्योंकि आप ही की वजह से विनय भैया यहाँ हैं और जब तक जान में जान है यूं ही मेहनत करते रहेंगे। Thank you so much, bye bye, tata, take care सभी को। तीन बजे मेरी डेली क्लास होती है SSC gd की, आप उसमें शामिल हो सकते हैं। और यूपी testbook के यूपी की क्लास होती है कांस्टेबल की सात बजे यूपी testbook पे, वहां भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you so much, bye bye. वो कांस्टेबल के लिए होती है। Thank you so much, bye bye, tata, take care सभी को। मिलते हैं अगली क्लास में। यार शेयर करना मत भूलिएगा, सभी लोग शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much.